Good morning everyone, welcome back to the channel. कैसे हो आप सभी? आई होप आप सब बहुत बढ़िया होगे। और आज का ब्लॉग मैं मॉर्निंग से स्टार्ट कर रही हूँ। वैसे बहुत मॉर्निंग से स्टार्ट करने का सोचा था पर हो नहीं पाया, क्योंकि सुबह सुबह जब डुगू के लिए मैं लंच वगैरह बनाती हूँ, उसे रेडी करती हूँ, तब बहुत हड़बड़ी होती है। और अगर उस टाइम पे मैं कैमरा लेके ब्लॉगिंग करना स्टार्ट कर दूँ तो और भी ज़्यादा लेट हो जाएगा और उस समय टाइम का भी बहुत ध्यान रखना पड़ता है। तो उसको मैंने स्कूल भेज दिया है, नहा धोकर लंच बॉक्स लेके ब्रेकफास्ट करके वो चला गया है। उसको ब्रेकफास्ट में आज मैंने अप्पे खिलाए थे, मिनी ब्रेक के लिए भी अप्पे ही दे दिए थे, साथ में एप्पल दे दिया था और मेन ब्रेक के लिए आलू के पराठे। आलू के पराठे मेरे बेटे को पसंद है। और उसके बाद हस्बैंड उसे ड्रॉप करने जाते हैं और उधर से ही वो वॉक पे चले जाते हैं। तो अराउंड वन आवर उनको लग जाता है वॉकिंग करके, मतलब आठ बजे जाते हैं, आठ बजे से थोड़ा पहले ही जाते हैं। डुगू का स्कूल घर के पास में ही है, वन पॉइंट टू किलोमीटर है ओनली। तो वहाँ से वो वॉक चले जाते हैं और फिर थोड़ा बहुत दूध, मिल्क जो भी मतलब घर पे लगता है, मिल्क वगैरह वेजिटेबल्स वो लेकर नौ बजे तक आ जाते हैं। उस बीच में मैं क्या करती हूँ, डस्टिंग कर लेती हूँ और झाड़ू पोछा भी कर लेती हूँ। बेबी को थोड़ा बहुत फ्रेशन अप करा देती हूँ, क्योंकि मेरी बेटी भी सुबह में उठ जाती है जब डुगू उठता है तो घर के सारे लोग उठ जाते हैं, तो पता नहीं उसकी भी नींद खुल जाती है। सबसे पहले मैंने सोफ़ा को क्लीन किया। वैसे तो मैं लाइट ही डस्टिंग कर रही थी, पर मैंने देखा ना कि चींटियाँ घूम रही थी। जब मैंने हटाया तो देखा बहुत चींटियों का लेयर सा बैठ गया था। बच्चे एक्चुअली चॉकलेट चिप्स कुछ भी सोफ़ा पे खाते हैं, गिरा देते हैं, उस वजह से आए दिन ये होता रहता है। मैंने टीवी लगा दी है और मेरी बेटी अभी गाना एंजॉय कर रही है। और तब तक मैंने सोफ़ा क्लीन कर दिया। थोड़ी बहुत डस्टिंग मैं एवरी डे बेसिस पे करती हूँ, like TV unit, table, TV सब थोड़ा थोड़ा क्लीन करके झाड़ू पोछा मैं कर दी हूँ। अभी तक मैंने ब्रशिंग भी नहीं करी है और आज डुगू ने डिमांड करके ही गया है कि उसे खानी है टमाटर की सब्ज़ी, मतलब टोमेटो स्टफ़ करी, जो कि मेरे घर में सबका फेवरेट है। काफ़ी दिनों से वो बोल रहा था पर मैं बना ही नहीं पा रही थी। आज मैंने सोचा है कि बनाऊँगी, लेकिन मैं सोच रही हूँ कि अगर बना ही रही हूँ तो थोड़ा ईयरली बना लूँगी, तो हस्बैंड भी टिफ़िन में लेकर चले जाएंगे। तो इस वजह से आज थोड़ा सा मतलब मैं मतलब हड़बड़ी में हूँ, क्योंकि कुकिंग बहुत ज़्यादा करनी है, उसमें थोड़ा ज़्यादा टाइम लग जाता है। ब्रश मैंने कर ली है और इस टाइम पे मैं अपने दिन की सबसे पहली मतलब ड्रिंक लेती हूँ, जो कि होता है lukewarm water with my thyroid की पिल्स लेती हूँ मैं, और उसके बाद चाय, क्योंकि भाई मुझे तो एनर्जी चाय से ही आती है। जब तक मैं चाय नहीं पीती हूँ ना, मैं सच बोलूँ नींद में ही रहती हूँ। और ये कपड़े कल के धुले हुए हैं, कल ये सूखे भी हैं, बट बारिश स्टार्ट हो गई थी और कपड़े सूखे नहीं थे तो मैंने इसको टेबल पे रखा था। तो अभी सुबह सुबह धूप अच्छी निकली है तो सोचा कि इसे भी डाल देते हैं, क्योंकि एक घंटे धूप लग जाएंगी तो ये सूख जाएंगे। Almost seventy to eighty percent ये सूखे हुए हैं। चाय मेरी बन गई है और टमाटर की सब्ज़ी बनाने की भी मैंने तैयारी स्टार्ट कर दी है। हस्बैंड आ गए थे तो मैंने उनके लिए ये फ्रूट्स कट कर दिया है, उन्हें दे दिया। भाई उन्हें बहुत प्रीमियम फैसिलिटी देनी पड़ती है, अगर दो नहीं तो वो खुद से नहीं लेते। यहाँ पर मेरी राइस बन गई थी, मैंने करेले का भुजिया बनाया था, सब्ज़ी भी बनाया। लेकिन आपको पता है ना, इतनी सारी चीज़ें बनाने के बाद भी हस्बैंड के लिए ब्रेकफास्ट अलग ही बनाना पड़ता है, वो नहीं खाते, तो मैंने ये सूजी के अप्पे बना दिए हैं। सब्ज़ी आज मैं थोड़ा एक्स्ट्रा दे रही हूँ। इनफैक्ट मैंने खाना ही आज थोड़ा एक्स्ट्रा फी-, फील किया था, क्योंकि सब्ज़ी थोड़ी अलग तरीके की बनाई थी, तो उन्होंने बोला था कि मैं ऑफिस में सबको टेस्ट कराऊँगा।
और रेगुलरली भी मैं खाना थोड़ा एक्स्ट्रा ही देती हूँ क्योंकि सब लोग साथ में खाते हैं तो थोड़ा बहुत शेयरिंग वगैरह तो चलता रहता है। तो हस्बैंड उधर ब्रेकफास्ट कर रहे थे, तब तक मैंने उनका टिफ़िन पैक कर दिया और पीछे देख लो मेरी बेटी को अपने मंकी स्टाइल में डांस कर रही हैं। तो टिफ़िन में आज मैंने राइस भी दिया था और आज क्या हुआ, मैंने लंच का मतलब हिसाब थोड़ा सा क्लियर कर लिया है। राइस वैसे मैं डुगू के आने के बाद गर्मा गर्म ही बनाती हूँ, बट आज मैंने सबके लिए बनाई थी और करेले रखने की जगह नहीं थे तो मैंने ये छोटा सा अलग से टिफ़िन दे दिया है। पता है यार मुझे ना कुकिंग करना, अलग अलग चीज़ें बनाना देना बहुत पसंद है, लेकिन ये टिफ़िन छोटा पड़ रहा है। I hope कि मैं जल्दी ही नई टिफ़िन लूँ और बहुत सारा खाना डालूँ, मुझे बड़ा अच्छा लगता है। चटनी दे नहीं पाई, सलाद दे नहीं पाई। टिफ़िन हो गया है पैक, क्लीनिंग भी हो गई है, पर अब मुझे फिर से क्लीनिंग करनी है। सबसे पहले तो ये इस किचन को समेटना है, लेकिन मुझे लग गई है भूख, तो सबसे पहले मैंने ये पपाया खाया। ऑन एंड ऑफ मेरे हर दिन का रूटीन ऐसा ही रहता है। पपाया मैंने खा लिया है, फिर मैंने देखा फ्रिज गंदी हो गई है तो मैंने सोचा चलो भाई क्लीनिंग कर देते हैं। यार घर पे बहुत काम होते हैं, मतलब वन वीक के अंदर ही ना मेरा फ्रिज गंदा हो जाता है। स्पेशली मेरी बेटी आजकल बहुत गंदा करती है, फ्रिज को खोल लेती है, कभी दही, कभी दूध, कभी लेफ्ट ओवर कुछ सब्ज़ी रखी है उसको गिरा देती है, मिक्स एंड मैच कर देती है। तो आज मैं फ्रीज़ की एकदम डीप क्लीनिंग कर रही थी और प्लीज़ आप मेरे ड्रेस को ना थोड़ा इग्नोर करना क्योंकि मैं अभी देख रही हूँ कि वो कितना गंदा हो गया, पर वाइल कुकिंग क्लीनिंग ऐसी हो ही जाती है। और सच बोलूँ ना तो आप कह सकते हो कि घर और सबका ख्याल रखते रखते ना यार सम टाइम खुद को देखने, सजने संवरने और कभी-कभी तो पता ही नहीं चलता है कि हम कैसे एलियन जैसे लग रहे हैं, पर कोई ना, ठीक है। आप भी अगर एक हाउस मेकर हो गए या फिर घर पे रहते होगे तो थोड़ा बहुत तो आप इन चीज़ों को रिलेट कर पा रहे होगे कि नहीं होता है। और आज डुगू बड़ा खुश होने वाला है जब वो आएगा तो, क्योंकि उन्हें उसे ये सब्ज़ी काफ़ी पसंद है। वैसे तो मेरे घर में सभी को पसंद है, बट बच्चों की पसंद का कुछ बनता है तो उनको ज़्यादा खुशी होती है। और वैसे भी पता है मैं डुगू से पूछ के ही खाना बनाती हूँ ताकि उसका टेस्ट डेवलप हो। और सच में ये ट्रिक ना बहुत काम आती है, आप अपने बच्चों के साथ इस चीज़ को ट्राई कर सकते हैं। अगर आप बच्चों से पूछ पूछ कर बनाओगे ना कि आप क्या खाना है तो वो बहुत सोचते हैं और फिर उनका जो टेस्ट है वो सच में डेवलप होता है। और यहाँ पर फ्रीज़ क्लीन हो गया था और बेबी घर गंदा करती थी तो मैंने फिर से मॉपिंग किया थोड़ा बहुत और नहा धोकर मैं पूजा करके आ गई हूँ। और अभी मुझे बहुत तेज़ भूख लगी है, लेकिन मैंने सोचा कि पहले बेबी को खिला देते हैं। तो यहाँ पर मैंने उसको दूध रोटी सोख करके रखा था। ऐसे वो दूध रोटी खाती नहीं है तो मैं दूध को बॉईल करके उसमें रोटी डाल के थोड़ा सा जैगरी पाउडर थोड़ी देर के लिए रेस्ट पे छोड़ देती हूँ और वो जब अच्छे से फूल जाता है तो उसको मैश करके एज अ प्योरे आप बोल सकते हो, सेमी प्योरे, थोड़ा थिक टाइप का रहता है, उसे खिला देती हूँ। सो, आजकल कुछ ऐसा ही मेरा morning रूटीन रहता है। वैसे डुग्गू आज आया था ना तो मैंने उसे जब दिखाया कि मैं तुम्हारे लिए ये बनाई तो काफ़ी खुश हो गया था। सो, चलिए इस वीडियो को भी यहीं पे एंड करते हैं। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए thanks for watching, take care, bye bye.